जो कार्ल मार्क्स को बोला गया, जो बाबा साहब को बोला गया, जो पेरियार साहब को बोला गया, जो ज्योतिराव फुले जी को बोला गया, वही मुझे बोला जा कि मैं पागल हूँ। आपने किसी देवी देवता का नाम लिया तो इतने भगवान गल जाएंगे, कागज के देवता बने हैं क्या कि गल जा रहे हैं। पहली बात तो मैं मानता ही नहीं कि इस धरती पे भगवान है, लेकिन है भी तो आपके भगवान में इतनी ताकत नहीं है कि अगर किसी मंत्री ने ये बात कह दी तो आप उसका विरोध करने लगे। आप भगवान को बचाने आए हैं। ये मानते हुए कि फीस वृद्धि संविधान के अगेंस्ट है, तो मैं फीस वृद्धि को, आंदोलन को सपोर्ट किया। जिन देशों में शिक्षा फ्री है, निःशुल्क है, वह देश तरक्की के मामले में पहले पायदान पे है। अगर हम दीपावली मना रहे हैं, यदि हम मंदिर में जा रहे हैं, हम संगम में नहा रहे हैं, ये कहीं ना कहीं उनका एजेंडा है। सच को सच कहना जरूरी है। बुद्धिजीवी डरते हैं और यूनिवर्सिटी आमतौर पे गुलाम पैदा करती है। प्रोफेसर्स का मतलब है कि आप you have to change the world, you have to change the structure of the society. हमें ये बताना पड़ता है कि मैं मरा हूँ नहीं हूँ, मैं जिंदा हूँ। और जब कोई कौम जिंदा रहती है तो सरकार हमेशा उसको हमेशा ये कहती है कि खतरनाक आदमी है। मैं गुलाम नहीं हूँ, इस बात से तो मैं बिल्कुल नहीं डरता कि मैं कि नौकरी चली जाएगी तो मैं बीबी में रहूँगा कि टीवी देख। और हमारा समाज की सबसे बड़ी कमजोरी है कि हम यूनिवर्सिटी से जाते हैं तो टीवी देखते हैं या बीबी देखते हैं। अगर मौत से हम डरेंगे दोस्त तो समाज का क्या भला कर पाएंगे। मरना तो है ही एक दिन, मरेंगे।
साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. आज के इस खास इंटरव्यू में हम ऐसी शख्सियत से आपको रूबरू करा रहे हैं जो इलाहाबाद_विश्वविद्यालय में इतिहास विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। नाम है विक्रम हरिजन। इनको लोग पागल कहते हैं, लेकिन National Janmat की नज़र में बेहद तार्किक और साहसी हैं। मौजूदा दौर में जिसके अंदर ये दोनों क्वालिटी होंगी उसको पागल कहा ही जाएगा। इनके ऊपर तीन आरोप हैं। एक तो ये धर्म का अपमान करते हैं, दूसरा विश्वविद्यालय में रहते हुए इन्होंने आरोप लगाए allahabad_विश्वविद्यालय में जातिवादी प्रोफेसर जाति देख करके नंबर घटाते बढ़ाते हैं, और तीसरा आरोप ये कि जब पूरे शिक्षक छात्रों की फीस वृद्धि के समर्थन में थे तो विक्रम हरिजन ने उन छात्रों का उनके धरना स्थल पर जाकर के समर्थन क्यों किया। इन्हीं सब बातों को लेकर के कई बार नोटिस दिए गए, कई बार बर्खास्त करने की कोशिश भी की गई, कई बार हमले भी हुए, लेकिन विक्रम हरिजन ना डिगे, ना झुके, ना बिके। National Janmat के संवाददाता विनीत यादव ने allahabad_विश्वविद्यालय पहुंच करके इन्हीं सब बिंदुओं पर इनसे खास बातचीत की है, जरा सुनिए।
नमस्कार साथियों, मैं हूं विनीत यादव और आप देख रहे हैं National Janmat.
आज मैं इलाहाबाद में हूँ, allahabad_विश्वविद्यालय में। मेरे साथ हैं प्रोफेसर विक्रम हरिजन जी। विक्रम सर, ये बताइए, allahabad university में फीस वृद्धि हो गई और आपने छात्रों का साथ दे दिया, और क्या बोला जा रहा है आपके बारे में?
सबसे पहले तो मैं National Janmat का धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपने अपने मंच पे हमें जगह दिया है। और फीस वृद्धि के मामले में आम तौर पे दुनिया में जब रूसो को जो बोला गया मुझे भी बोला जा रहा है, जो कार्ल मार्क्स को बोला गया, जो बाबा साहब को बोला गया, जो पेरियार साहब को बोला गया, जो ज्योतिराव फुले जी को बोला गया, वही मुझे बोला जा रहा कि मैं पागल हूँ। मुद्दा ये था कि फ़ीस वृद्धि का आंदोलन चल रहा है और फीस वृद्धि पे पिछले उनतीस दिनों से यहाँ के छात्र आंदोलन कर रहे हैं, आमरण अनशन कर रहे हैं और पूरा विश्वविद्यालय परिवार में सन्नाटा था। और मैंने अपनी आत्मा की आवाज़ मानी और ये मानते हुए कि फ़ीस वृद्धि संविधान के अगेंस्ट है या संविधान के मॉरल के अगेंस्ट है, उस आवाज़ को सुनते हुए मैं फ़ीस वृद्धि को, आंदोलन को सपोर्ट किया। इसके पीछे कई तर्क हैं मेरे, क्यों मैं सपोर्ट कर रहा हूँ। पहला तर्क ये है कि यदि आप पूरे विश्व के देशों में देखें, जिन देशों में शिक्षा फ्री है, निःशुल्क है, वह देश तरक्की के मामले में पहले पायदान पे है। मसलन अगर आपने नॉर्वे के देखें, स्वीडन को देखें, डेनमार्क को देखें, और इस पे कई लेख भी आ चुके हैं, इन देशों में शिक्षा एकदम से फ्री है। इम्पैक्ट ये है कि वहाँ अगर हैप्पी इंडेक्स देखें, जो भारत, जो पूरी दुनिया में आया, हैप्पी इंडेक्स में स्वीडन, डेनमार्क यही देश आगे हैं। उसके बाद जो ह्यूमन डेवलपमेंट आई रिपोर्ट आई है, उस डेवलपमेंट रिपोर्ट में भी इनका पहला, दूसरा, तीसरा स्थान है, जबकि भारत का 135 रैंक है जो सूच मानव विकास सूचकांक के मामले में। उसके बाद जो शांति की व्यवस्था में भी यही डेनमार्क, स्वीडन देश आगे हैं, क्योंकि यहाँ पे शिक्षा फ्री है और शिक्षा फ्री है इसलिए यहाँ पे तमाम लोगों को जगह मिली। न केवल इन देशों में बल्कि रू बल्कि जो यूरोप के कई देश हैं, जैसे फ्रांस है, चेक गणराज्य है, इटली है, इन देशों में भी उनके नेशनल जो हैं उनके लिए शिक्षा बहुत सस्ती दरों पे अवेलेबल है। ठीक है, तो ये ये तो मैं ये करूँ कि ग्लोबली जहाँ पे भी शिक्षा में फ्री हुआ या शिक्षा बहुत सस्ती मिली है, वह देश तरक्की के मामले में पूरी दुनिया में आगे है। तो हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर बार बार ये कह रहे हैं ना कि हमको पूरी दुनिया में अलग जगाना, हमारा देश विश्व का गुरु है। अब गुरु कैसे बनोगे?
एक तरह से आप शिक्षा का व्यवसायीकरण कर रहे हो, दूसरी तरफ आप कह रहे हो कि भारत विश्व का गुरु बने। जब शिक्षा फ्री नहीं होगा तो कैसे विश्व गुरु बनेंगे? दूसरा मेरा तर्क ये है कि संविधान सभा में बाबा साहब अम्बेडकर ने यह एक मुद्दा उठाया था कि जवाहरलाल नेहरू रूस के क्रांति से प्रभावित थे, रूस की क्रांति में ये प्रभावित थे और कह रहे थे कि समाजवाद की बात हमें करनी है। बाबा साहब इकलौते ऐसे सदस्य थे संविधान सभा में जिन्होंने कहा था कि नेहरू जी सम, कैसे आप यहाँ पर राष्ट्रीयकरण की बात कर रहे हैं, कैसे समाजवाद की बात कर रहे हैं? समाजवाद की के लिए तो आपको ज़रूरी है कि आप शिक्षा का और लैंड का डिस्ट्रीब्यूशन करें ना सभी लोगों के बीच में, बराबरी का, चर्च का, टेंपल का, सभी का। यह बात इतना आसान नहीं था जितना सुनने में आसान लग रहा था। और आज भी हमारे देश में न तो शिक्षा का राष्ट्रीयकरण हुआ, न लैंड का राष्ट्रीयकरण हुआ, न, न मंदिर का राष्ट्रीयकरण हुआ। मसलन कि मैं देश allahabad university का प्रोफेसर हूँ, तो बिना किसी लिखित के ये हमारा कर्तव्य बनता है कि हम अपने बच्चों को गाइड करें, ये हमारा कर्तव्य बनता है कि हम अपने बच्चों को बताएँ कि पढ़ाई करना क्यों ज़रूरी है। और हम हमारे हमें नौ से पाँच ऐसे ही बैठना चाहिए, या नौ के पाँच के बाद भी यदि किसी बच्चे को मेरी ज़रूरत पड़े तो वो मेरे आवास में भी आ सकता है। यह है टीचर जिसको गुरु की महिमा दी गई है। लेकिन हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि हम एज ए टीचर कभी निर्वहन नहीं करते। इसीलिए डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा कि यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी होनी चाहिए, जो कि नहीं है। पूरी दुनिया में है, इंग्लैंड में है, रूस में है, जापान में है, इटली में है, फ्रांस में है, भारत में नहीं है, एकदम नहीं है। और इस अगर इसके तकाजा पूछा जाए तो जो फीस वृद्धि का मसला है ये हमारे देश के नैतिकता के खिलाफ। भारत के जो मौलिक फंडामेंटल राइट्स देखें वो भी ये बात कहता है कि आपको शिक्षा जो है मौलिक अधिकार बनना चाहिए। कर्तव्य भी बताया जाता है कि साइंटिफिक टेम्परामेंट की बात करना चाहिए, हर जगह बताया जाता है। लेकिन हमारे देश में इतना इतनी आंदोलन के बावजूद भी, बाबा साहब के कहने के बावजूद, लोहिया जी के कहने के बावजूद भी शिक्षा यहाँ पे व्यवसायीकरण हो चुका है, शिक्षा यहाँ पे फ्री नहीं है।
साइंटिफिक टेम्परामेंट की बात कर रहे थे आप, कुछ उसी टेम्परामेंट की बात करते हुए एक मंत्री हैं दिल्ली सरकार में, उनने बस इतना कह दिया कि मैं मानता नहीं हूँ, बाईस प्रतिज्ञाएं ले ली और उनको इस्तीफा देना पड़ा।
जी। जी।
ये है साइंटिफिक टेम्परामेंट की इस देश में हालत।
साइंटिफिक टेम्परामेंट से ज़्यादा ये कहिए कि एक तरफ जहाँ बीजेपी की वर्तमान सरकार ये कहती है कि बाबा साहब की बात करनी है, उनके नाम पे मेमोरियल खोले जा रहे हैं, उनके नाम पे किताबें बंटवाई जा रही हैं, और उसी आ, उसी सरकार उसी सरकार के तहत सेंट्रल गवर्नमेंट में अगर आम आदमी पार्टी का एक मंत्री अगर ये कह देते हैं कि बाईस प्रतिज्ञा हमें बाबा साहब के लेनी है तो वो हिंदू विरोधी हो जाते हैं। मुझे ये बात समझ में नहीं आ रहा कि सत्यनारायण जटिया जब थे भारत के सामाजिक अधिकारिता मंत्रालय में, उन्हीं के नेतृत्व में बाबा साहब अंबेडकर के जो राइटिंग स्पीचेस उसी किताब को ट्रांसलेट करवाया गया। मोहनदास नमिश राय मेरे ख्याल से वह अंबेडकर फाउंडेशन में उसके अध्यक्ष थे और उन सभी लोगों के नेतृत्व में ये बात आई थी और बाईस प्रतिज्ञा की भी बात कही गई थी।
अब बाईस प्रतिज्ञा हमने प्रतिज्ञा कर ली तो उनको लग रहा है कि हिंदू धर्म पे चोट पहुंचा रहे हैं। हिंदू धर्म और बाईस प्रतिज्ञा दोनों एक दूसरे से अलग है। डेमोक्रेसी का एक सबसे बड़ा एलिमेंट होता है टॉलरेंस करना, स्पेस क्रिएट करना। डेमोक्रेसी का खूबसूरत शब्द है स्पेस देना, जगह बनानी, टॉलरेंस, सहन करना। हाँ, इस देश में सहनशीलता नाम की चीज़ ही नहीं है। आपने कह दिया कि शंकर भगवान ऐसे हैं, आपने किसी देवी देवता का नाम लिया तो इतने भगवान गल जाएंगे। कागज के देवता बने हैं, क्या कि गल जा रहे हैं? पहली बात तो मैं मानता ही नहीं कि इस देश, इस धरती पे भगवान है, लेकिन है भी तो आपके भगवान में इतनी ताकत नहीं है कि अगर किसी मंत्री ने ये बात कह दी तो आप उसका विरोध करने लगे। आप बचाएंगे? अगर मंत्री ने कह दिया तो भगवान ज़्यादा सजा देते मंत्री को, काहे नहीं दे पा रहे हैं? आप कह रहे हैं कि भगवान का आपने अपमान कर दिया। अरे वो तो सब पब्लिक प्लेस पे, उस प्लेस पे वहाँ पे आईएएस अधिकारी भी हैं, आईपीएस अधिकारी भी हैं, सब तो कह रहे हैं। बाबा साहब का पोता भी वहाँ पे है, पर पोता भी हैं, राजरतन जी भी हैं, सब सबको अरेस्ट कीजिए, फिर सबसे इस्तीफा दिलवाइए। आप कहिए कि नागरिकता से इस्तीफा दिलवा दीजिए ना। आप क्यों कह रहे हैं कि आप मंत्री हैं तो इस्तीफा दिलवा दीजिए? हम देश के नागरिक इस बात से भी इस्तीफा दिलवा दीजिए। ये दिखाता है कि भारत में डेमोक्रेसी नाम की चीज़ नहीं है। कुछ दिन पहले हमारे एक साथी थे, हमसे बात कर रहे थे कि भारत हिंदू राष्ट्र से चलेगा कि संविधान से चलेगा। मैं उनसे कह रहा हूँ संविधान तो पीछे छोड़िए, अब ये करें हिंदू राष्ट्र। भारत ऑलरेडी एक हिंदू राष्ट्र है। ऑलरेडी हम बाय डिफ़ॉल्ट जो भी हम कर रहे हैं वो हिंदू नेशन के पक्ष में कर रहे हैं। अगर हम दीपावली मना रहे हैं, यदि हम मंदिर में जा रहे हैं, हम संगम में नहा रहे हैं, ये कहीं ना कहीं उनका एजेंडा है, ये उनके पॉलिटिकल एजेंडा। ये ये कहने वाली बात है कि कल्चरल एजेंडा, हम कल्चरल अस्मिता की बात कर रहे हैं, हम धार्मिक अस्मिता की बात, ये है ही नहीं। ये उनका एक एजेंडा है, ये रिलीजियस एजेंडा है जो एक डेमोक्रेटिक स्पेस को ख़त्म करती है। तो ये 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 कह देने से काम चलेगा नहीं और ये बहुत दिक्कतें हैं। और इसीलिए जो फीस वृद्धि का मसला है सर, वो देश के इंटरेस्ट के अगेंस्ट है, देश के कॉमन लोगों के अगेंस्ट में। मैं ये फीस वृद्धि पे ये कहना चाह रहा था कि allahabad university का आ, आ, हमारे देश के क्राउड आप देखेंगे allahabad university का, तो ज़्यादातर S C S T O B C minority के बच्चे हैं और वो भी मिडिल क्लास के बच्चे हैं। मिडिल क्लास कहना ही नहीं बल्कि लोअर मिडिल क्लास के बच्चे हैं। तो लोअर मिडिल क्लास के बच्चों के पास इतने पैसे नहीं हैं कि आप आ, आप उनका आप फीस वृद्धि बढ़ा देंगे तो कर पाएंगे। हॉस्टल फीस अगर पंद्रह हज़ार से पैंतालीस हज़ार कर देंगे तो बच्चे कर पाएंगे। मैं ये कह रहा हूँ कि ये मसला ही नहीं है, फीस वृद्धि तो होना ही नहीं चाहिए। मैं बार बार कह रहा हूँ कि फीस वृद्धि गलत है और निःशुल्क अब जो एजुकेशन, निःशुल्क एजुकेशन होना चाहिए।
आप, आपने एक बात कही कि ज़्यादातर बच्चे ऐसे हैं जो दलित, पिछड़े, शोषित, वंचित वर्ग से यहाँ आते हैं, पढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं। उन्हीं में से कुछ नेता बन जाते हैं, कुछ बहुत आगे निकल जाते हैं, कुछ जज बनते हैं, कुछ अफसर बनते हैं और तमाम allahabad university ने क्या नहीं दिया इस देश को। लेकिन आप ही एक आरोप लगाते हैं कि इसी विश्वविद्यालय में दलितों पिछड़ों के साथ उनकी जाति देखकर अन्याय किया जाता है। आपका एक केस का ये हिस्सा था। तो क्या ये जो नई शिक्षा नीति है ये सेंट्रलाइज तरीके से दलितों पिछड़ों का हित और अनहित करने के लिए डायरेक्टली वो डील कर रहे हैं वहां से?
आपने कई क्वेश्चन पूछ लिए।
हाँ, एक्चुअली
मैं मैं आपको एक एक क्वेश्चन का आंसर देता हूँ।
हाँ।
आपने कहा कि allahabad university ने इतने बड़े लोगों को स्पेस दिया है, जगह दिया, बड़ा पैदा किया है, और उन लोगों ने इस तरह के सवाल क्यों नहीं उठाए या हमारे और लोगों ने सवाल क्यों नहीं उठाया, अगर ऐसा सवाल मैं समझ पाऊँ तो।
हम्म।
आज अगर कांशीराम इस धरती पे मज न होते तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर भी नहीं होते, और कांशीराम नहीं होते तो मुलायम और इन दोनों की जोड़ी जो 85 परसेंट की बात करते हैं, बहुजन आंदोलन की बात, वो भी नहीं होता। इन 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 दो महापुरुषों का इतना बड़ा योगदान है। इस योगदान का जो एक फलसफा आप देखेंगे वो विक्रम के रूप में है। इन्हीं लोगों के आंदोलनों की वजह से हमारे जैसे बुद्धिजीवी आ, समझ पाए अपने समाज को। कल्पना कीजिए अगर ये दो महापुरुष न होते तो क्या मैं आ, इतना प्रखर बोल पाता? मुझे लगता नहीं कि मैं बोल पाता। मुझे लगता है कि इन दोनों आंदोलन की वजह से आ, मेरे ऊपर एक प्रभाव पड़ा था और मैं बोल पाया। रही बात allahabad university में, सच को सच कहना जरूरी है। सच को सच हम कहते नहीं, बुद्धिजीवी डरते हैं और यूनिवर्सिटी आमतौर पे गुलाम पैदा करती है। यूनिवर्सिटी गुलाम बच्चे भी पैदा करते हैं। यूनिवर्सिटी का मतलब केवल ये नहीं होता कि आप एकेडमिक में ऑक्सफोर्ड से, कैम्ब्रिज से, रटलेज से किताबें निकाल लीजिए, या आप छात्र होने के मतलब कि आप आई बन जाइए या कोई सोशल सर्विस में चला जाइए। मैं बेसिकली इनको मानता हूँ कि ये प्रोफेसर्स गुलाम हैं और बच्चे भी गुलाम हैं। यूनिवर्सिटी का मतलब होता है कि जब तक आप आमूलचूल परिवर्तन करने की सोच नहीं रखते हो, वो छात्र भी नहीं होता, वह प्रोफेसर भी नहीं होता। तो प्रोफेसर्स का मतलब है कि आप you have to change the world, you have to change the structure of the society. और इलाहाबाद तो की बात नहीं है, जहाँ जहाँ मैं रहा, मैं जे में था तब भी प्रॉब्लम मैंने उठाया था। ऐसा नहीं कि जे दूध का धुला है, कि जे में कोई गलती नहीं है, कि जे में जाति के आधार पर नंबर नहीं दिया, कि जे में कोई क्लास और कास्ट का स्ट्रगल नहीं है, वहाँ भी है, पहचानने वाली बात थी। मैं असम में गया, वहाँ डॉक्टर बी आर अंबेडकर कोई पहचानता नहीं था, वहाँ जाकर मैं अंबेडकर जयंती मनाई। मैं शिमला एडवांस स्टडी में गया, पहली बार शिमला एडवांस स्टडी में एज ए फेलो के रूप में डॉक्टर बी आर अंबेडकर की जयंती मैंने चौदह अप्रैल को मनाई थी। केवल सर्वपल्ली राधाकृष्णन की बात नहीं थी, डॉक्टर बी आर अंबेडकर की भी बात थी। तो ये पहली बार था जब मैं वहाँ पे इस तरह का प्रोग्राम किया। ये हमारे लिए allahabad university की नई बात नहीं है। मैं अपने गांव में था, वहाँ पे भी इस तरह की जो समस्या थी, जाति के आधार पर भेदभाव होता था, मैंने वहाँ पे विरोध किया। और ऐसे महापुरुष जो आप जिनकी भी बायोग्राफी आप पढ़ेंगे, जिनका मैंने नाम गिना है, सबकी बायोग्राफी ऐसी है। अभी मैंने आपको एग्जाम्पल दे रहा था जिसको नोबेल मिला शांति का। देखिए, एक दिन में नहीं बनते लोग, अचानक नहीं आता।
इसके लिए मेहनत करनी पड़ती है, आपकी आत्मा जो मरी हुई उसको जगाना पड़ता है। आप इंसान हैं, आप जिंदा इंसान हैं, ये आपको बताना पड़ता है। आप अपने को हमें ये बताना पड़ता है कि मैं मरा हूँ नहीं हूँ, मैं जिंदा हूँ। और जब कोई कौम जिंदा रहती है तो सरकार हमेशा उसको हमेशा ये कहती है कि खतरनाक आदमी है।
प्रोफेसर साहब को डर नहीं लगता? इतना इतना मुखर बोल रहे हैं आप, तीन चार बार आपके ऊपर हमले भी हो चुके हैं, आप बता रहे थे चर्चा में, अब डर नहीं लग रहा है? और वो भी यहाँ बैठ के।
वो मैंने आपको पहले क्या बताया आपको कि मैं गुलाम नहीं हूँ। मैं इस बात से ठीक ठीक वाकिफ़ हूँ कि पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ क्रांति हुई है, क्रांति करने वालों को मार दिया गया, फांसी पे चढ़ा दिया गया, गिलोटिन पे चढ़ा दिया गया। और अभी जैसे बेलारूस के घटना बता रहे हैं, उस जो नोबेल प्राइज़ मिला हुआ है, वो 2010 में जेल में थे या जो 14 में भी जेल में थे, उस 11 में भी जेल में थे। क्यों जेल में थे? आखिर ऐसे लोग क्यों होते हैं? हबीब जालिब का नाम लीजिए, पाकिस्तान के। केवल पाकिस्तान में हबीब जालिब थे जिनका दिमाग में कुत्ता काट लिया था। क्यों हर निज़ाम के खिलाफ रहे? अब फैज़ अहमद फैज़ भारत में पेरियार ललई का ही दिमाग में कुत्ता काटा था क्या? या पेरियार को काट लिया था? या इधर हमारे ज्योतिराव फूले को, साहू जी महाराज को, फातिमा शेख, ऐसा क्या हुआ था? कुछ तो बात रही होगी, क्योंकि वो भी नहीं चाहते थे कि वो समझाता, वो भी एक जिंदा इंसान थे। अपने को जिंदा रखना पड़ता है। यदि आप सचमुच में जिंदा हैं, दिल बहलाने को गालिब ये ख्याल अच्छा ये कह करके बच जाने वाली बात परंपरा अलग है। हम उस कौम से बिलोंग करते हैं। मेरा, मेरी विरासत जो बहुजन समाज ने बताया, जो इस आंदोलन ने बताया, इसलिए डरने की तो बात ही नहीं। इस बात से तो मैं बिल्कुल नहीं डरता कि मैं कि नौकरी चली जाएगी तो मैं बीबी में रहूँगा कि टीवी देखूँगा। साहब कांशीराम कभी कहते थे कि हमारा समाज बीबी और टीवी में मस्त रहता है। और हमारा समाज की सबसे बड़ी कमजोरी है कि हम यूनिवर्सिटी से जाते हैं तो टीवी देखते हैं या बीबी देखते हैं, जब यूनिवर्सिटी आते हैं तो खाना पूर्ति करके चले जाते हैं। इस तरह का एक प्रोफेसर को नहीं होना चाहिए, इसलिए डर वाली बात नहीं है। अगर मौत से हम डरेंगे दोस्त तो समाज का क्या भला कर पाएंगे। मरना तो है ही एक दिन, मरेंगे।
जितने भी बहुजन युवा ये वीडियो देख रहे हैं वो ये देख लें कि सच में क्रांति लाने के लिए वो कौन सा कीड़ा है जिसे आपको कटवा लेना है और कटवाने के बाद आपके अंदर का डर कैसे निकल जाए, इस बात का आपको कैसे ख्याल रखना है और प्रोफेसर विक्रम हरिजन जैसे लोगों को आप हिम्मत कैसे दे सकते हो। सोचिए कि इस हालत में कि इनका एक्सीडेंट हुआ है, ये हमें इंटरव्यू दे रहे हैं और इनके जोशो खरोश में कोई कमी नहीं है।
चार चार बार हमले हुए इनके ऊपर विश्वविद्यालय में और इनके अंदर डर नाम की कोई चीज़ नहीं है। एक बार इनसे बात करते हुए हमें भी डर लग रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, अब तो तैयार हैं। इससे पहले भी बहुत सारे ऐसे काम हो चुके हैं कि वापस नहीं जा सकते। और इनसे बात करके हमने जो आपको सुनाया और जो खुद समझा वो बहुत बेहतरीन था। बाकी बने रहिए National Janmat के साथ। हम दलितों, पिछड़ों, वंचितों, शोषितों, उन सब की आवाज़ जिनकी आवाज़ कोई नहीं सुनता, उठाते रहेंगे और आपके पास आते रहेंगे। धन्यवाद।